एक बार खाओगे तो बार बार चाहोगे सुआद और सुधिता का दूसरा नाम रोहित की रसोई मसाले सबजी मसाला, चाट मसाला, छोले मसाला, मीट मसाला, चिकन मसाला, साही पनीर मसाला, सही बहुत कुछ शंद्वा प्रखंड के रूद ग्राम के गुज्राई टोले के ग्रामिन चुवारी नदी का दूसित पानी की सेवन करने को मजबूर है सुचना मिलने पर भागबा के वरिस्ट नेता है सच 17 लोगसबा शेतर से प्रत्यासी रहे अयूप खान वा अंचल सची वैजना ठाकूर ने गुज्राई गाउं का दौरा किया गाउं आस्यों से मुलाकात कर जानकारी ली रामिनों ने महिनों से खराब पड़े जल मिनार के बारे में बताया निताओं ने गाउं से लाटकर बताया कि प्रखण मुख्याले से 4 किलोमेटर दूर कट पुटलिया के समीप NH 75 से 60 यह टोला है यहां करीब 35 घर है जनसंख्या दोसों के आसपास होगी महिलाएं और छोटे-छोटे बच्चे सुबा साम पक्की सड़क पार कर घागरी नदी के चुआडी का दूसित पानी पी रहे है पीने की पानी के लिए गाउं से चुआडी जाने के क्रम में पक्की सड़क पार करना पड़ रहा है सड़क परवाहनों के लगतार परशालन होने से पानी लाने वाले महिलाओं बच्चों के साथ दुरघटना की आसंका बनी हुई है इस अधिक लोग चुवारी नदी का दूसित पानी पीने को मजबूर है नेताओं ने उपायुक्त अबू इम्रान से गाउं में खराब पड़े जलमिनार को ततकार्थी कराने एवं नल जल ग्योजना के तहट गुजराय गाउं के सभी घरों में नल के माद्यम से पानी उपलब्द कराने का अनुरोध किया है अपनि और जीकन गदिखना पलं ऑए और शांम को भी लेखते हैं पानी ऩुजराय है जान में जलमिनार नहीं है तर पड़ा हो एक महिना को का नाम यह टिघिर जाना को तनी है हम बलें जन मिन्यार है एक महिना से खराब है सब टोटल गाओं का आदमी नरी से पानी पीते हैं प्लिकार होता है एक तिलिमिटर दूर हो जाता है पानी का बहुत समस्या है अगर हम जो प्लिकार बिआ है वो भी किसी के घर में उसका डाइरेक्ट लाइन पानी का नहीं है वहाँ से चालू था तो वहाँ से लोग ढोके घरे ले आते थे हम लोगों को घरे भी पाइप देना चाहिए घर घर इनों के लिए नली का नाम है? महें सिंग रूद तोला गुंजराई चंदवा परखंड का यह चेटर पंचाईत का गुंजराई टोला है आप देख रहे हैं परखंड का रियाले से मात्र दो तीन किलो की मीटर के दूरी पर यह गुंजराई टोला है और इनेज सड़क के किनारे यह टोला है लेकिन यह दुरभाग है कि इस टोले के लोग अभी नदी के दूशीत पानी पीने को विवस है और इसी पानी को जानवर भी पीते हैं और यहां के इनसान भी पी रहे हैं इससे गाउं के टोला के लोगों को काफी परिसानियों का समला करना पड़ रहा है और वह एनेच पक्की सडक से पार होके इस नदी तक उन्हें आना पड़ रहा है जिससे घटना दुरगटना का भी संभोना बनी हुई है और यहां दुशीत पानी का सेवन कर कई लोग यहां बिमार भी पड़ रहे हैं और ठीक भी हो रहे हैं और जल्मिनार खराब होने और नदी की दुशीत पानी पीने की जानकारी होने के बावजूद भी जो संबंधीत बिभाग है वह जलमिनार को ठीक करने की दिशा में कोई काम नहीं कर रहे हैं जिसके कारण लोग यहां के गरामिन और महिला हैं पानी के लिए काफी परिशान है और यहां खराब पानी पी जलमिनार जो खराब है उसे ततकाल दुरुस्त कर और यहां सवक्ष पानी लोगों को उपलब्द कराया जाए और साथ ही साथ तोले में लल जल जो योजना है उसे यहां चालू कर घर-घर पानी पुचाने की हम लोग मान करते हैं